नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको लेके आया हूं एक ऐसी प्रॉपर्टी पे जहां आपके सपनों का आसियाना होने वाला है और ये प्रॉपर्टी आपके बजट में भी आ सकती है, क्योंकि अगर आप अपना खुद का इंडिपेंडेंट हाउस देख रहे हैं, खुद की ज़मीन, खुद की छत देख रहे हैं, तो आपके पास ये ऑप्शन आने वाला है और ये ज़बरदस्त ऑप्शन मैं आपको पूरा एक्सप्लोर करके दिखाऊंगा। ये मैं पीछे जो ऑप्शन दिखा रहा हूँ ये डेवलप्ड हो चुका है। It means कि ये पूरी मार्केट को डेवलप्ड कर चुके हैं, विला डेवलप हो चुके हैं और हर रो में आप देखेंगे कि इंडिविजुअल गेट लगे हुए हैं। ये जैसे मेरे पीछे देखिए, स्पेशल सेफ्टी एंड सिक्योरिटी हर रो के लिए बनी हुई है, हर रो में गेट लगे हुए हैं, तो सेफ्टी एंड सिक्योरिटी भी ज़बरदस्त है इस विला में। तो इस विला को मैं इसलिए दिखा रहा हूँ कि ये डेवलप हो चुका है और जो बिल्डर इसको डेवलप कर रहा है वो एक विला डेवलप कर चुके हैं और नेक्स्ट इनका जो प्रोजेक्ट है उस प्रोजेक्ट में हमारे पास ऑप्शन आ रहा है और उस ऑप्शन के साथ हम जा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे पहले आपको दिखाता हूँ कि ये सोसाइटी कितनी डेवलप हो चुकी है, क्या-क्या एमिनिटीज आ चुकी हैं। उसके बाद मैं आपको लेके चलूँगा नए वाले विला पे और वहाँ मैं दिखाऊंगा कि वो किस लेवल पे है, किस स्टेज। आइए सबसे पहले बात करते हैं इसकी लोकेशन की, क्योंकि लोकेशन ही किसी प्रोजेक्ट को महत्वपूर्ण बनाता है। हम इस समय एक मूर्ति गोल चक्कर पे हैं। जब आप गौर गोल चक्कर से एक मूर्ति गोल चक्कर की तरफ आते हैं तो यहाँ से आपको लेफ्ट लेना पड़ता है और लेफ्ट लेते हैं तो आप देखेंगे कि हाई राइज अपार्टमेंट्स इस जोन में बहुत सारे हैं। और मैं आपको बताता हूँ कि इस प्रोजेक्ट के नियर बाई आप देखेंगे कि एक स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स भी है जो हमें इस वीडियो में दिख रहा है। इस ये इस स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में डे नाइट फैसिलिटी है एंड डिफरेंट डिफरेंट गेम आप खेल सकते हैं। तो हम जिस पहले प्रोजेक्ट पे जा रहे हैं, ये पहले प्रोजेक्ट पे आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको सैंपल फ्लैट का भी मैं विजिट कराने वाला हूँ। यहाँ पे मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि कितना डेवलप्ड हो चुका है, किस टाइप की यहाँ पे अरेंजमेंट्स हैं, इन सारी चीज़ों को हम देखेंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता रहा था कि इसकी लोकेलिटी एंड लोकेशन, जिस लोकेशन में ये प्रोजेक्ट पड़ता है इस लोकेशन में आप देखेंगे हाई राइज अपार्टमेंट जैसे विक्ट्री अमारा है, निराला एस्पायर है, एस एक्वा कासा है। तो आपको ये रेनाउंड प्रोजेक्ट इसके just near by walking distance पे हैं। एंड अगर इंटरनेशनल स्कूल की बात करें तो S K S, green wisdom and कम से कम दर्जनों स्कूल इसके नियर बाई आपको इंटरनेशनल स्कूल नियर बाई मिल जाते हैं, जो आपके बच्चों की पढ़ाई के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। हम आ चुके हैं प्रोजेक्ट पे।
ये आप देखिए रोज जो दिख रहे हैं ये विला के रोज हैं एंड सेपरेटेड आपको हर रोज में आप देखिए यहाँ पे आपको गेटेड सोसाइटी पूरी दिख रही है। It means कि ये पूरे प्रोजेक्ट में आपको हर रोज में सेपरेटेड ये देखिए आपको गेट लगे हुए हैं। ये सेपरेटेड गेट आपकी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी को इंश्योर कर रहा है। देखिए फैमिली शिफ्ट हो चुकी हैं, सारा विला इक्विप्ड हो चुका है। It means कि ऑलमोस्ट सारे विला बिक चुके हैं। और ये देखिए लास्ट फेज का कंस्ट्रक्शन अभी इस विला में चल रहा है। तो यहाँ देखिए कि आपको कंस्ट्रक्शन प्योरली एंड प्योरली दिख रहा है कि काफ़ी फास्ट स्विंग पे है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आ, लोग लगे हुए हैं इसके वर्क में और काफ़ी हाई स्पीड में इसका वर्क चल रहा है। तो it means कि आप देखेंगे कि ये प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट सोल्ड आउट है। कुछ यूनिट्स बची होंगी, अगर आप भी यहाँ भी लेना चाह रहे हैं तो कुछ यूनिट्स आपको मिल सकती हैं। मैं आपको अब लेके चलता हूं, इस विला का एलिवेशंस दिखाता हूं, इस विला का पूरा सैंपल फ्लैट विजिट कराता हूं और उसके बाद हम चलेंगे जिस प्रोजेक्ट की मैं बात कर रहा था जो रिसेंटली लॉन्च हुआ है और उसका भी फर्स्ट आप देखेंगे ब्लॉक बन के तैयार हो चुका है। ये देखिए विला का फ्रंट से प्रॉपर एलिवेशन कैसा आ रहा है और ये कंस्ट्रक्शन जिस विला में चल रहा है, जिसका लास्ट फेज डिलीवर होने वाला है, ये वो फेज मैं दिखा रहा हूं आपको। अदरवाइज इसके पहले आपने देखा था पूरा डिलीवर्ड हो चुका है, लोग उसमें रह रहे हैं। ये देखिए फ्रंट से एलिवेशन ऐसा आने वाला है और इसके बाद आप फ्रंट में देखेंगे कि आपको यहाँ पे फ्रंट में कार पार्किंग की प्रॉपर स्पेस मिल जाती है। यहाँ पे जो दिख रहा है आपको ये कार पार्किंग की प्रॉपर स्पेस मिल जाती है। उसके साथ ही आप देखिए ये स्टेयर्स लगा हुआ है और इस स्टेयर्स से आप एंट्री लेते हैं अपने विला में। एंट्री जैसे ही लेते हैं तो आपको एक बड़ा सा हॉल मिलता है। आप देखिए आपके ठीक सामने मैं आपको ये पूरा दिखा रहा हूं व्यू, ये बड़ा सा हॉल मिलता है और इसी हॉल के साथ आप देखेंगे अटैच किचन मिल जाता है। ये किचन आपको काफी बड़ा है, वेंटिलेटेड है एंड इसमें आप देखिए कि लाइट्स प्रॉपर आ रही है आपके पूरे हॉल में, पूरे विला के अंदर। यही फायदा होता है कि जब आप एक विला लेते हैं तो वो वेंटिलेटेड होता है, आपको दिन में लाइट ऑन करने की जरूरत नहीं होती है, तो इन सारी चीजों को आपको बेनिफिट मिल जाता है। यहाँ देखिए प्रॉपर कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, लोग कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। मैं उसी विला में लेके आया हूँ जिस विला का कंस्ट्रक्शन चल रहा है। ये आपका लिविंग और डाइनिंग का एरिया काफी बड़ा है। It means कि जैसे एंट्री करते हैं आपको लिविंग और डाइनिंग एरिया मिलता है और ठीक उसके सामने स्टेयर्स मिल जाता है और स्टेयर्स के बगल में आप देखेंगे कि एक कॉमन बाथरूम है और उसके साथ अटैच ये रूम है। इसी रूम के साथ कॉमन बाथरूम अटैच है। आप देखिए ये कॉमन बाथरूम का गेट और को-, कोने में ये वार्डरोब की प्रॉपर स्पेस दी हुई है इस रूम के साथ। और इस रूम के साथ एक अटैच, ये देखिए ये आपका कॉमन बाथरूम का गेट है। और फिर मैं आपको बाहर से ले चलूंगा, दिखाऊंगा कि बाथरूम कितना बड़ा है। साइजेज ऑसम है, क्योंकि आप देखेंगे ऑलमोस्ट हंड्रेड यार्ड का ये विला है, तो हंड्रेड यार्ड के विला में स्पेस काफ़ी अच्छा मिल जाता है और टू फ्लोर का बना हुआ है ये। ये देखिए आपका जो बाथरूम है इसका साइज काफ़ी बड़ा है और सीलिंग हाइट बहुत अच्छी होने की वजह से आपको रूम स्पेसियस दिखता है, पूरा खाली खाली सा दिखता है। अब मैं आपको लेके चलता हूं फर्स्ट फ्लोर पे सीढ़ी से, और सीढ़ी के बगल में देखिए काफ़ी स्पेस है, सीढ़ी के नीचे स्पेस है जहां पे इन्वर्टर एंड काफ़ी स्टोरेज आप डेवलप कर सकते हैं। जैसे ही हम सेकंड फ्लोर पे पहुंचते हैं, सेकंड फ्लोर पे पहुंचने के साथ ही हमारे सामने एक अगेन बड़ा सा हॉल दिखता है। इस हॉल को हम प्रॉपर लिविंग रूम की तरह डेवलप कर सकते हैं और हॉल के लेफ्ट साइड में ही अगेन स्टेयर्स है सेकंड फ्लोर पे जाने के लिए, और उसके साथ जैसे नीचे रूम और कॉमन बाथरूम था, सेम कॉमन बाथरूम इसके साथ अटैच है, सेम साइज का। रूम भी काफी बड़ा, मैंने आपको बताया था कि ये रूम काफी बड़ा है और इसके साथ अटैच है। इसमें भी अगेन वार्डरोब की आपको स्पेशल जगह मिली हुई है और रूम से ही आपका कॉमन बाथरूम कनेक्टेड है इसी रूम के साथ। It means कि नीचे एक रूम मिल गया, ऊपर एक बड़ा सा रूम मिल गया और इस रूम के साथ आप देखिए एक छोटा सा बालकनी दिया हुआ है जहां पे आपको वेंटिलेशन मिल जाता है एंड लाइट प्रॉपर आ जाती है पीछे की तरफ से, क्योंकि ये रूम पीछे की तरफ है तो पीछे की तरफ से आपको वेंटिलेशन एंड ये चीजें मिल जाती हैं। अब मैं लेके चलता हूं आपको मास्टर बेडरूम में। मास्टर बेडरूम के साथ अटैच आपको बाथरूम मिलता है। It means कि ये तीसरा बाथरूम होने वाला है आपके इस विला में, और ये बाथरूम तो उससे भी बड़ा है। आप देखिए ये बाथरूम उससे भी बड़ा है। यहाँ पे आप इसका साइज देखिए कितना बड़ा साइज है, एम्पल स्पेस है, रूम की तरह ये बाथरूम आपका बड़ा होने वाला है। और अब मैं दिखाता हूं आपको इस बाथरूम के, के बाद आप देखिए कि आपका जो ये बाथरूम है इसके साथ रूम कितना बड़ा होने वाला है। रूम एंड वार्डरोब का एरिया काफी बड़ा है। अब ये आप बालकनी देखेंगे, अपना बालकनी का साइज जबरदस्त होने वाला है। ऑलमोस्ट सिक्स फीट वाइड बालकनी है और पूरे रूम के बराबर इसकी लेंथ मिल जाती है। तो बालकनी जो है वो काफ़ी बड़ा मिलने वाला है एंड प्रीमियम लुक आता है। इसमें देखिए आपको ग्लासेस लगे हुए हैं आपकी बालकनी में एंड स्टेनलेस स्टील की आपको डिजाइनिंग दी हुई है, जिससे कि ये बालकनी और आपका विला और प्रीमियम हो जाता है। और इस रूम के बाद मैं आपको लेके चलता हूं आपके चौथे रूम की तरफ। ये रूम आप देखेंगे तीनों रूम काफी बड़े-बड़े थे और ये रूम आपको एक एडिशनल बेनिफिट देता है। ये स्टडी रूम की तरह यूज कर सकते हैं आप, चाइल्ड रूम की तरह यूज कर सकते हैं। इसमें भी वार्डरोब का एरिया काफी आपको बड़ा मिल जाता है एंड वेंटिलेशन के लिए आप देखिए एंड उजाले के लिए आपको विंडो मिल जाती है। तो जबरदस्त आप देखिए तीन रूम के साथ ये एक एडिशनल स्टडी रूम मिलता है। और अब हम चल रहे हैं सेकेंड फ्लोर पे। जैसे ही हम सेकेंड फ्लोर के ऊपर मोन्टू पे पहुंचेंगे तो वहां पे गेट के जस्ट बगल में स्टोरेज की स्पेस रहती है, ये देखिए दिख रहा है छोटा सा, और गेट खोलते ही हम आ जाएंगे अपने छत पे। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि विला का मतलब आपकी अपनी जमीन और आपका अपना। और इस छत पे आप देखेंगे कि आप अपने लिए स्टोरेज डेवलप कर सकते हैं, आप अपने लिए झूला लगा सकते हैं, आप अपने लिए ग्रीनरी डेवलप कर सकते हैं और ठंड में धूप का आनंद ले सकते हैं। तो यही फायदा होता है विला लेने का। अब मैं आपको दिखाऊंगा कि यहां से आप देखिए, आपको हाई राइज अपार्टमेंट आपकी छत से ही दिख रहा है। It means कि ये प्रोजेक्ट की लोकेशन जबरदस्त है। और यहीं से मैं आपको लेके चल रहा हूं अपने नए वाले प्रोजेक्ट पे, और वहां से भी आपको दिखाता हूं कि क्या लोकेशन है इसकी जबरदस्त, और लोकेशन से ही प्रोजेक्ट की वैल्यू बढ़ती है। आइए देख रहे हैं आप, ये आपका प्रोजेक्ट और यहीं से ये आपके high rise apartment just walking distance पे है। और यहीं पे आपको अथॉरिटी का मोर देन टेन एकड़ का पार्क डेवलप हो रहा है। और इस प्रोजेक्ट के आप दूसरी साइड देखेंगे, जस्ट लगा हुआ ही ये देखिए आ, आपको टेक जोन है, यहाँ पे कंपनीज हैं, अथॉरिटी के ये अलॉटेड फैक्ट्रीज के लिए ये एरिया है। और यहाँ पे देखिए कंपनी जस्ट इससे लगा हुआ है, तो आपके प्रोजेक्ट की वैल्यू जबरदस्त बढ़ जाती है। अब हम देखते हैं कि ये ब्लॉक में लोग रहने लगे हैं। It means कि इसका जो फर्स्ट ब्लॉक डेवलप हो चुका है इस प्रोजेक्ट का, यहाँ पे लोग आ चुके हैं, लोग रह रहे हैं। तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट होता है कि आज आप इस विला को बुक करते हैं और जैसे ही विद इन ईयर आपको ये विला मिलेगा तो यहाँ पे आपके पड़ोसी रह रहे हैं और इनसे आज भी आके आप अपडेट ले सकते हैं कि क्या स्थिति है इस विला की और कैसे डेवलप हो रहा है, कितने कम टाइम में डेवलप कर रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों का आप एक्चुअल जायजा कर सकते हैं, एक्चुअल चीज़ों को पता कर सकते हैं यहाँ के लोगों से बात करके। ये देखिए पीछे रोज डेवलप होते जा रहे हैं और लोग यहाँ पे शिफ्ट होते जा रहे हैं। तो हमारे पास आपको मैं बता रहा हूं कि अभी बहुत ही जबरदस्त समय है, राइट टाइम है। इस टाइम पे अगर हम इस विला को लेते हैं तो विद इन ईयर हमें एक तो विला मिल जाएगा और इस लोकेलिटी में लोग हमारे साथ रह रहे हैं, तो इसका भी बेनिफिट मिलने वाला है। अगर हम बात करें इस विला की सेफ्टी सिक्योरिटी की, तो हमने देखा कि हर एक रो गेटेड है और उसके साथ सिक्योरिटी गार्ड अवेलेबल है। It means कि सेफ्टी भी काफी जबरदस्त इस विला की है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा हो, आपको लगा है कि हाँ ये विला आप ले सकते हैं, तो आप मुझे इंस्टेंट कॉल कर सकते हैं। और इस चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि अपडेटेड जो आपको इंफॉर्मेशन कंस्ट्रक्शन अपडेट इस चैनल पे मिलता रहेगा। और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए, जिससे कि मेरा मनोबल बढ़ता रहेगा नए वीडियो बनाने के लिए।